नमस्कार, Chandigarh Speaks में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम की श्रृंखला में आज हम पहुंचे हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी new education policy, national education policy 2020। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस कार्यक्रम में इस विषय पर हम चर्चा करने के लिए आज यहाँ पर उपस्थित हैं और मैं बता दूं आपको कि बहुत सारे लंबे समय के अंतराल के बाद, करीब 36, 34 इयर्स के बाद और बड़े लंबे इंतज़ार के बाद हमें ये नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति मिली है और इसको नए कलेवर में किस तरह से इसका नया स्वरूप है उस पर बातचीत करने के लिए हमारे बीच में ख़ास मेहमान मौजूद हैं। Dr. Prashant Gaurav हैं, associate professor history, government college 46 Chandigarh. Sir, आपका स्वागत है। Doctor Manish Sharma, associate professor, Gandhi एवं शांति अध्ययन केंद्र, पंजाब विश्वविद्यालय, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
Dr. Bharat विश्वविद्यालय विधि शिक्षण संस्थान,
सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
पंजाब विश्वविद्यालय। सर, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। आप सभी को मालूम है कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति हमारे बीच में मौजूद है और तीन वर्षों से करीब हम इंतज़ार कर रहे थे इसको इम्प्लीमेंट करने का और पूरे राष्ट्र में एक बहुत सकारात्मक बहस चली हुई है कि किस तरह से इसको इम्प्लीमेंट किया जाए, कितना ये नए कलेवर में अपने आप में अपने स्वरूप में है और किस तरह से इसका नया स्वरूप है जो हमारे लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। तो Dr. Prashant Gaurav, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि मुझे बताइए थोड़ा सा राष्ट्रीय शिक्षा नीति, जो प्रधानमंत्री जी ने कहा भी था कि इसको नई शिक्षा नीति न कहकर हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति कहें, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, तो इसको थोड़ा सा ब्रीफ में बताइए सर इसके बारे में।
वास्तव में एनईपी न्यू एजुकेशन पॉलिसी कहा जाता है। असल में न्यू एजुकेशन पॉलिसी नहीं है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति है।
जी। हम्म।
वास्तव में अगर इसके बैकग्राउंड को हम देखें तो इस बैकग्राउंड में सबसे पहले था 1968 में, उन्नीस सौ अड़सठ में सबसे पहला नई शिक्षा नीति लागू की गई थी।
जी। हम्म।
दूसरा शिक्षा नीति 1986 में राजीव गांधी जी के समय में इसको लागू किया गया था।
जी।
बाद में चल करके समय बदलता गया और कहा जाता है कि समय काफी बलवान होता है।
हम्म।
हमने समय बदलने के साथ साथ कई चीजें नई आ गई और लोगों को देखने का जो दृष्टिकोण था वो बदलने लगा। अब उसमें शिक्षा को बदलना बहुत जरूरी था, जो भारतीय संस्कृति और स्किल के साथ जुड़ा हुआ हो। भारतीय संस्कृति और स्किल के साथ जुड़ा रहने के कारण एक नई परिप्रेक्ष्य सामने आता है। इसको ध्यान में रखा गया और इस पर बार बार विचार किया गया।
जी।
तो बार बार विचार करने के बाद लगा कि हमारे जो एजुकेशन पॉलिसी है, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, उस पूरे शिक्षा नीति में बहुत कुछ परिवर्तन करना पड़ेगा। और परिवर्तन करना इतना आसान नहीं था। उन्नीस सौ बीस में, सॉरी 2020 में सबसे पहले इसी चीज पर ध्यान दिया गया और 2020 में इसमें नई चीजों को जोड़ते हुए, समय के साथ जोड़ते हुए, नई परिप्रेक्ष्य, कंप्यूटर और इन सारे चीज टेक्निकल चीजों को, जो आज मोबाइल और बहुत सी चीजें हैं, उन सारे चीजों को जोड़ करके एक नई नीति बनाई गई जिसको राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कहा गया।
हम्म। हम्म जी जी जी। डॉक्टर प्रशांत, मैं आपसे फिर से सवाल पूछूंगा। एक बार Dr. Manish Sharma से हम जानना चाहेंगे कि कहा गया है, हमारे शास्त्रों में भी बहुत समय से कहा गया है, सा विद्या या विमुक्ति है। विद्या वो है जो मनुष्य का सर्वांगीण विकास करे, समग्र विकास करे और उसको एक तरह से विमुक्त करे। तो किस तरह के बदलाव देखे गए हैं जो इतने वर्षों के बाद एक राष्ट्रीय शिक्षा नीति हमारे बीच में मौजूद है, तो पूरे समग्र विकास के लिए, विद्यार्थियों के विकास के लिए, और चाहे उनका किसी तरह से भी हम देखा जाए प्लेसमेंट की बात करें, तो इस तरह से कैसे एक नए कलेवर में कहाँ तक कारगर साबित हो रही है?
आपने बिल्कुल सही ये प्रश्न उठाया यहाँ पर, और मैं थोड़ा सा इसमें कुछ जोड़ना चाहूँगा क्योंकि गांधी अध्ययन विभाग से हूँ तो थोड़ा सा पीछे लेके जाना चाहूँगा कि 1937 में जब गांधी ने नई जो शिक्षा नीति की जो बात की थी, नई तालीम जब लिखी थी, तो उन्होंने यही बात की थी कि हमें हर किसी का विकास करना है, सबका विकास सबका साथ।
जी। जी जी जी
वो तभी संभव हो पाएगा जब हम सबको उस शिक्षा से जो महरूम जो लोग रह गए हैं, तो ये जो नई शिक्षा नीति है उसमें भी यही बात कही गई है कि हमें सबको शिक्षा का जो माध्यम है सबके पास पहुंचना चाहिए, तभी वो जो, जो देश है वो आगे बढ़ पाएगा।
हम्म निश्चित रूप से।
और दूसरा, गांधी ने जो बात कही थी कि हमारे जो तीन एच हैं, हैंड, हेड एंड हार्ट, वो कहीं ना कहीं आज के इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी में कहीं ना कहीं आप देख पाएंगे कि वो इस इकट्ठे उसमें लेके गए हैं। और साथ के साथ इन हाथों को जब तक काम नहीं मिलेगा तो क्योंकि इस टाइम अनएम्प्लॉयमेंट की जो जो प्रॉब्लम जो आ रही है वो कहीं ना कहीं एक जो सर ने भी बात की या और दूसरी बात जो निकल कर आएगी कि जो जो ब्रिटिशर्स की जो एजुकेशन पॉलिसी थी वो यही थी कि आपको सिर्फ एक इंग्लिश वाइट कॉलर जेंटलमैन बनाना है, कि आपने सिर्फ एक क्लर्क का काम करना और कुछ नहीं।
जी हम्म हम्म
आपकी शिक्षा नीति से आपका देश ख़त्म हो सकता है। तो शायद यही एक वो थी जिसकी वजह से गांधी ने इन चीज़ों के ऊपर बात की और एक बात की कि हमारे देश में अगर हमें एकजुट होना है तो उसमें एक शिक्षा एक ऐसे बहुत बड़ा माध्यम है और एक उसमें एक लैंग्वेज का भी एक बहुत बड़ा माध्यम है जिसमें कि लोगों को जोड़ा जा सकता है। तो शायद ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो अपने आप में एक अच्छा एक हमारे को एग्जाम्पल सेट कर सकती है और जो लोग महरूम रह गए हैं इस शिक्षा से तो शायद उन बच्चों का भी कुछ विकास हो सके।
जी जी डॉक्टर मनीष, मैं आपके पास दोबारा आऊँगा। उससे पहले हम पूछते हैं Dr. Bharat, आप विश्वविद्यालय विधि शिक्षण संस्थान से आते हैं, तो इसके लीगल एस्पेक्ट्स के बारे में मैं बात करना चाहूँगा कि किस तरह से हम नए बदलाव, नए कलेवर में देखते हैं नई शिक्षा नीति को।
जब हम शिक्षा की बात करते हैं, शिक्षा का मूल उद्देश्य होता है व्यक्ति का निर्माण करना।
जी।
शिक्षा का मूल उद्देश्य होता है व्यक्ति के चरित्र का निर्माण करना। क्योंकि जब हम शिक्षा को व्यक्ति से जोड़ते हैं तो व्यक्ति के निर्माण के साथ परिवार का निर्माण होता है, परिवार के निर्माण के साथ समाज का निर्माण होता है और समाज के निर्माण से राष्ट्र का निर्माण होता है और सभी राष्ट्रों के निर्माण के माध्यम से ही पूरे विश्व का निर्माण होगा और तभी हम मानवता की जयकार घोष कर सकेंगे।
हम्म, हम्म, जी।
दुख की बात यह है कि हम सब जानते हैं कि हमारे ऊपर अंग्रेज़ों का शासन रहा और थॉमस बेबिंगटन मैकॉले ने, जिसको कि लोग लॉर्ड मैकॉले के रूप में जानते हैं, उन्होंने ब्रिटिश पार्लियामेंट में 2 फरवरी 1835 को जो भाषण दिया था उसमें उन्होंने कहा था कि मैं भारत में उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम में घूमा हूं, मुझे एक भी भिखारी भारत में देखने को नहीं मिला, मुझे भारत में एक भी चोर देखने को नहीं मिला।
जी। जी। जी।
भारत की जो रीढ़ की हड्डी है, भारत का जो संस्कार है, भारत का जो समाज है, उसका जो अंदर जो वैल्यू सिस्टम है, जब तक कि हम उस नैतिकता के ऊपर चोट नहीं लगाएंगे तब तक हम भारत के ऊपर और भारतीयों के ऊपर राज नहीं कर सकते।
जी। जी।
और उसी संदर्भ में उसी का जवाब देते हुए भारत के ही संत ने 11 सितंबर 1893 को शिकागो में उद्बोधन में brothers and sisters of America के माध्यम से जो संदेश दिया था वो वसुधैव कुटुंबकम का संदेश था, जिससे अभिप्राय यह है कि शिक्षा का जो मूल मंत्र है वो व्यक्ति के निर्माण का है, चरित्र के निर्माण का है, मानवता की बात का है।
जी। जी।
कहीं ना कहीं हमने ये देखा, जब हम आज आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं तो क्या हम आने वाले 15 अगस्त 2047 के लिए तैयार हैं? क्या हम भारत को पुनः से जगत गुरु, विश्व गुरु का दर्जा दिला सकते हैं? क्या हम भारत को विश्व पटल पर तृतीय शक्ति के रूप में पुनः उभार सकते हैं?
जी।
तो कहीं ना कहीं अगर हम अपने देश को पुनः से आत्मनिर्भर भारत बनाना चाहते हैं तो वह शिक्षा के बिना असंभव होगा। और उसी दिशा को ध्यान में रखते हुए भारत की सरकार ने जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल विश्व पटल पर 2015 में लागू किए गए थे, उन्हीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के जो 17 गोल थे उसमें से जो चौथा गोल था वह बात करता था एजुकेशन की, इंक्लूसिव एजुकेशन की, वोकेशनल एजुकेशन की।
जी। जी।
तो उन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो घटनाएं विश्व पटल पर हो रही थी उन्हीं को ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए भारत को पुनः से सोने की चिड़िया कहलाई जाने वाला देश बनाने के लिए भारत की सरकार, भारत की जनता के लिए, भारत के विद्यार्थियों के लिए, भारत के भविष्य के लिए इस शिक्षा नीति को हम सब के समक्ष लेकर आई है।
Dr. Bharat, मैं आपको बीच में रोकना चाहूँगा। हमारे बीच में आ, कुछ बाइट्स ली हुई हैं हमने विद्यार्थियों की। आपने युवाओं की बात की, युवाओं के प्रेरणा स्रोत हमारे विवेकानंद जी रहे हैं, तो इसी संदर्भ में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में हमारे युवाओं के क्या विचार हैं, विद्यार्थियों के क्या विचार हैं, वो हम जानते हैं।
ਅਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਾਂ ਬੋਲੀ 'ਚ ਹੀ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੇ ਆਪਾਂ M A, B A, M Phil, P H D ਤੱਕ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਲਾਭ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਮਿਲੇਗਾ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਲਈ ਲਾਭਦਾਇਕ ਹੋਏਗਾ।
आप खुद को एक्सप्लोर करने का एक रास्ता दिखाता है। तो ये एक बहुत अच्छी शिक्षा नीति है और जीवन भर आपका पढ़ाई में साथ दे सकती है।
जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है वो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो चीज़ें पहले हम साइंस के स्टूडेंट थे, आर्ट्स के स्टूडेंट थे या कॉमर्स के स्टूडेंट होते थे, उनके लिए अलग अलग स्ट्रीम बना करते थे। लेकिन आज अगर जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में देखा जाए तो वो चीज़ें हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है।
पर इस बार सिखाने पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा। और ये जो एजुकेशन पॉलिसी है इसके अंदर आपको बहुत सारी इस बार रियायतें दी गई हैं कि इसके अंदर आप बहुत कुछ कर सकते हो, कि इसमें आपकी एट्थ क्लास भी आपकी बोर्ड की हो गई है, फिफ्थ क्लास भी हो गई है और बहुत सारी चीज़ें आपकी नए, आपका नया सिलेबस आएगा। और इस ये ये बात आपके हमारे देश के लिए बहुत अच्छी है, हमारे आने वाली जनरेशन के लिए अच्छी है कि अब वो नया सिलेबस पढ़ेंगी और नए तरीके से लोगों को जानेंगी।
जिस चीज़ के अंदर हमारा इंटरेस्ट है उस हिसाब से हमें नॉलेज दी जाएगी। जैसे कि अगर आप मैथ्स के साथ हिस्ट्री पढ़ना चाहते हो या पॉलिटिकल के साथ कंप्यूटर साइंस पढ़ना चाहते हो, आपके लिए हर चीज़ अवेलेबल है।
आपने देखा कैसे हमारे युवा राष्ट्रीय शिक्षा नीति के प्रति कितने उजागर हैं, उनको सब मालूम है और काफ़ी लोकप्रिय है राष्ट्रीय शिक्षा नीति विद्यार्थियों के बीच में, युवाओं के बीच में। तो मैं जानना चाहूँगा कि एक तौर पे देखा जाए तो विद्यार्थियों के उनके फ्रेंडली, स्टूडेंट फ्रेंडली इसको बनाया गया है, कोशिश की गई है कि स्टूडेंट फ्रेंडली रहे राष्ट्रीय शिक्षा नीति। डॉक्टर प्रशांत, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट की बात की गई है, जहां पर आप ग्रेजुएशन लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल पे बात करते हैं, तो आप अपनी इच्छा से, जैसे ड्रॉप आउट बच्चे होते थे तो वो भी फिर कहीं से एंट्री कर सकते हैं। जी
इस इस चीज़ को बहुत अच्छे से ध्यान में रखा गया इस नीति में। इसमें सबसे पहली बात तो ये थी कि हमारे यहाँ अगर हंड्रेड परसेंट बच्चों ने ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया तो जब सेकेंड ईयर में जाते थे तो ड्रॉप आउट ट्वेंटी परसेंट हो जाते थे, उसके बाद जाते थे फिर ट्वेंटी परसेंट हो जाते थे, खासकर लड़कियों की संख्या घट जाती थी।
जी। हम्म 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 जी।
तो जो उन्होंने एक साल की शिक्षा ग्रहण किया, जो उन्होंने दो साल की शिक्षा ग्रहण किया, वो लगभग लगभग समाप्त हो जाता, जीरो हो जाता था।
हम्म हम्म
इस शिक्षा नीति में एक बहुत अच्छी बात हुई कि अगर वो पहला साल बच्चा पास कर गया तो पास करने के बाद उसे सात साल तक का समय है वो सेकेंड ईयर में एडमिशन ले सकता है।
हम्म हम्म जी।
सात साल का वो चाहे तो अपना बिजनेस कर सकता है, घर की परिस्थिति खराब है, जो कुछ भी है उन सारे चीजों को संभाल सकता है और सात साल के बाद फिर वो सेकेंड ईयर कर सकता है।
जी हाँ। हम्म हम्म हम्म
फिर उसके बाद मौका है कई सालों का, यानी कि कुल मिलाकर अगर वो फर्स्ट ईयर बच्चा पास करता है तो उसे सर्टिफिकेट कोर्स की डिग्री दी जाएगी, सर्टिफिकेट कोर्स दिया जाएगा।
जी जी।
अगर सेकेंड ईयर करता है तो डिप्लोमा दिया जाएगा, अगर थर्ड ईयर भी कर लेता है तो उसे डिग्री दे दी जाएगी, और चौथे साल भी कर लेता है तो उसे ऑनर्स का या जिसको प्री एमए कहते हैं, प्री पीजी कहते हैं, उस प्री पीजी की उसको डिग्री मिल जाएगी।
हम्म हम्म जी। हम्म जी। हम्म जी।
यानी कि कुल मिलाकर के जो बच्चों में मैंने उत्साह देखा, उस उत्साह का सबसे बड़ा कारण है कि वो अपने किसी साल को बर्बाद होते नहीं देख सकता है।
जी। हम्म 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 हम्म
दूसरी चीज, सब्जेक्ट को लेकर के बहुत अच्छी बात है। बच्चा चाहे कि हिस्ट्री का कोई बच्चा है और वो हिस्ट्री में, यानी कि कॉमर्स का बच्चा कॉमर्स में बंधा हुआ है, साइंस का बच्चा साइंस में बंधा हुआ है और कुल मिलाकर के आर्ट्स का बच्चा आर्ट्स में बंधा हुआ है, तो ये सारे चीज अब खत्म हो गए।
हम्म हम्म जी। जी। कहीं ना कहीं ऐसा था कि एक साल या दो साल पढ़ाई करके ग्रेजुएशन की कई परिस्थितियां ऐसी हो जाती थी, तो उस वजह से अभी कोई दिक्कत नहीं है, अगर सात साल के बाद भी अगर वो दोबारा से शुरू करना चाहे तो री एंट्री हो सकती है उसकी।
आ सकता है।
जी डॉक्टर मनीष जी, हम आपसे बात करना चाहेंगे।
जी
हमारे जो विद्यार्थियों ने बात की उनका बड़ा सकारात्मक देखने को मिल रहा है, तो इसके बारे में कुछ आप बताना चाहेंगे?
जी। आ, उसका सबसे, जैसे सर ने भी बात बोली है कि आ, पहले जो था वो टाइम पीरियड कम था उसमें कि दो साल या तीन साल के अंदर ही आप वापस एडमिशन ले सकते हैं within that time frame period.
जी। ji.
अब वो सात साल का हो गया है। और दूसरा ये ना कि अगर आपने डिसकंटिन्यू भी करनी है, एटलीस्ट आपके पास एक डिग्री है, सर्टिफिकेट है या डिप्लोमा है, तो ये सबसे अच्छी एक चीज़ है।
हम्म हम्म जी।
और दूसरा ये है कि अगर आपको एक कॉलेज में अगर आपके पास वो सब्जेक्ट अवेलेबल नहीं है तो दूसरे कॉलेज में भी आप जा सकते हैं।
जी।
तो ये एक सबसे बड़ी बात है कि आप आप एक दूसरे के साथ मिलकर कर सकते हैं काम। बट उसके लिए सबसे बड़ी जो ज़रूरी बात है वो ये है कि कॉलेजेस भी एक दूसरे के साथ मिलकर चलें तो ये शिक्षा नीति और भी सफल हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि कई बार टाइम जो है, टाइम पीरियड जो है दोनों का टाइम टेबल है वो अलग भी हो सकता है।
हम्म हम्म
तो अगर सभी जो कॉलेजेस हैं अगर वो मिलके अगर ये टाइम फ्रेम अगर तैयार कर लें तो एक दूसरे के कॉलेज में बच्चों को जाना भी आसान होगा। दूसरा, एक दूसरे की जो नीड्स है वो फुलफिल हो पाएंगी। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जितना भी जो उनके पास सामान है, जो लेबोरेटरीज हैं, वो एक दूसरे के यूज़ कर सकते हैं।
जी। हम्म जी।
तो ये एक सबसे बड़ी बात है कि सिर्फ आपके पास जो शिक्षा है आप अपने तक ही सीमित नहीं रखेंगे, आप दूसरों तक भी इसमें देंगे।
जी।
और एक सबसे बड़ी जो बात जो जो सर ने भी बात हुई और सर ने भी बात की है कि आपका एक जो जुड़ाव है कहीं ना कहीं वो एक जो वसुधैव कुटुंबकम का जो कंसेप्ट है वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो रहा था।
हम्म
जो वैल्यू एडेड है या आपके जो और दूसरे जो वेकेशनल कोर्सेज का जो इसमें कंसेप्ट ओपन किया गया है वो कहीं ना कहीं जो हम अपनी जो जड़ें हैं जिनको भूलते जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं दोबारा रिवाइव होंगी। बट उसके लिए सबसे ज़रूरी जो चीज़ है कि जो कुछ कुछ लोगों के बीच में मिसकंसेप्शंस हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के, वो भी साथ के साथ अगर क्लियर होते रहें, जैसे आज का आपके ये प्रोग्राम है, इस तरह के प्रोग्राम होते रहेंगे तो शायद बच्चों में और भी इसका रुझान वो बढ़ता रहेगा।
जी। Dr. Bharat, मैं आपसे जानना चाहूँगा, all for learning and learning for all, ये बड़ा उभर कर आया है ये कोट हमारे शिक्षा नीति में, इसके बारे में कुछ विस्तार से बताइए।
जी। जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारे इतिहास को अगर हम खंगालते हैं, वेदों को हम देखते हैं, पुराणों को हम पढ़ते हैं, तो हमें एक वाक्य मिलता है, तमसो मा ज्योतिर्गमय, अंधकार से प्रकाश की ओर, अज्ञानता से ज्ञान की ओर।
हम्म जी।
तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 है वह कहती है कि आयु की कोई सीमा नहीं होगी, उम्र का कोई सीमा नहीं होगी, समय का कोई बंधन नहीं होगा।
जी।
कोई भी व्यक्ति किसी भी उम्र में किसी भी प्रकार की शिक्षा प्राप्त करना चाहता है तो इंक्लूसिव एजुकेशन के माध्यम से हम हर व्यक्ति को हर उम्र में हर प्रकार की शिक्षा प्राप्त करने का इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से एक अवसर प्रदान करेंगे।
हम्म।
जिस प्रकार से इस शिक्षा नीति में बताया गया है कि इसके अंदर एक एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स तैयार किया गया है, जिसको हम बोलते हैं ABC।
जी। जी।
जिस प्रकार से भारत की सरकार ने फाइनेंशियल इंक्लूजन स्कीम चलाई थी, मेरा खाता भाग्य विधाता, उसी प्रकार से जब हम बैंक अकाउंट खोलते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ राशि, धनराशि जमा करते हैं और ज़रूरत के अनुसार उस राशि को बैंक से निकाल सकते हैं। तो जो ये ABC राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से जिसका स्वरूप तैयार किया गया है, वो बात करती है कि हम क्रेडिट्स को एक्यूमुलेट करेंगे, क्रेडिट्स को ABC बैंक में जमा करेंगे।
जी।
जिस प्रकार से डॉक्टर साहब ने बहुत खूबसूरत तरह से बताया कि कोई भी व्यक्ति किसी व्यक्तिगत कारण से, पारिवारिक मजबूरियों की वजह से, स्वास्थ्य संबंधी हालातों की वजह से अगर निर्धारित समय में उस शिक्षा को पूरा नहीं कर सकता तो उसको सर्टिफिकेट कोर्स हो जाएगा, डिप्लोमा कोर्स हो जाएगा, डिग्री को कोर्स हो जाएगा, एडवांस्ड रिसर्च डिग्री की उसको सहूलियत प्रदान की जाएगी।
जी। जी। हम्म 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 जी।
तो इसके माध्यम से जो भी विद्यार्थी है उस तक शिक्षा पहुंचे, चाहे वो गरीब तबके से आता है, चाहे वो ट्राइबल इलाके से आता है, चाहे वो ट्रांसजेंडर है, चाहे वो फीमेल है।
हम्म हम्म
क्योंकि अगर हम 2018 के आंकड़ों को देखते हैं।
जी सर, मैं आपको रोकना चाहूँगा बीच में, माफ़ी चाहूँगा। हमारे बीच में कुछ बाइट्स हैं, हमारे हमसे बात की हैं कुछ शिक्षाविदों ने और बहुत अच्छे विचार रखे हैं उन्होंने। एक बार देखते हैं उन्होंने क्या कहा।
जी।
इसमें जो मेन फोकस है वो है मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच।
जब हम बात करते हैं कॉलेज में आने की, तो एक बड़ी इसमें जो चीज़ हुई है, जो ख़ास है, वो यह है कि पहले बच्चा जो मार्क्स के हिसाब से एडमिशन लेता था कॉलेज में, तो वो कई बार उसको एडमिशन नहीं मिलता था, उसके मार्क्स कम थे। तो अब क्या हुआ है नई एजुकेशन पॉलिसी में कि अगर बच्चा का एडमिशन उसके मार्क्स के हिसाब से नहीं होता तो वो कैट के थ्रू एग्ज़ाम देगा और उसके कैट के मार्क्स और उसकी बारहवीं कक्षा के मार्क्स जोड़ के उसको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा।
ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਕਿੱਲ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ ਉਹ ਸੈਲਫ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਹੋ ਸਕਣ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਲਾਸ਼ ਨਾਲੋਂ ਆਪਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸਕਣ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਹੋਰ ਕੋਰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਪੈਰਲਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਡਿਗਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਫਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਲਗਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਔਨਲਾਈਨ ਕਲਾਸਿਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਰੈਂਡ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਪਾਲਿਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ।
पहले एक टाइम आया था जब हम स्पेशलाइजेशन के ऊपर फोकस करते थे। अब क्या है, to have the imbibe of both creativity and critical thinking actually, तो we need to have multi disciplinary approach. और उसमें जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें एक एबीसी भी बनाया गया है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट।
तो इससे कई बच्चे जो वंचित रह जाते थे शिक्षा से, वो इसके अंदर एनरोल हो जाएंगे।
एक ब्रांड बनेगा। In every district there will be a higher educational institution, university district wise उसको किया जाएगा, जो कि सभी साइंसेस को भी, ह्यूमैनिटीज़ को भी कवर करे।
आपने अभी देखा हमारे शिक्षाविदों ने किस तरह से अपने सकारात्मक परिणामों के बारे में बात की। सर, आपने देखा कि अभिभावकों में भी बड़ा रुझान है, एक एक तरह का प्रेरणा प्रेरणात्मक जितने भी प्रभावी ढंग से जो शिक्षा नीति हमारे बीच में है, तो अभिभावकों का भी बहुत अच्छा उन पर सुझाव दिए उन्होंने। डॉक्टर प्रशांत, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं जब हम, तो इस एंगल से नई शिक्षा नीति कितना इम्पैक्टफुल रहेगी?
वास्तव में नई शिक्षा नीति के साथ एक अच्छी बात यह है कि ये नई चीज़ों को तो सामने लाए, जो खामी पहले देखा गया उस खामी को खत्म करने की कोशिश की गई।
जी
दूसरी चीज़ ये है कि जब रिसर्च के लेवल पर हम जाते हैं तो रिसर्च के लेवल पहले से कंटिन्यू चला आ रहा है।
जी।
हमारे पास पीएचडी का पीएचडी का जो ट्रेंड था, प्रोजेक्ट करने का, ये सारे जो ट्रेंड थे वो ट्रेंड अब भी, भी चलेंगे।
जी।
अच्छी बात यह है कि इसमें कुछ चीज़ों में कुछ समय पर ऐसा लगता था कि हम रिसर्च को लेकर के अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, या ऐसा लगता था कि हम रिसर्च के उस पीरियड को लंबा खींच रहे हैं और उसमें एमफिल का डिग्री था, तो एमफिल के डिग्री को इसमें हटा दिया गया।
हम्म हम्म जी। हम्म जी जी।
इसमें रिसर्च बेस्ड उन सारी चीज़ों को दिया गया। और एक बड़ी अच्छी बात हुई, कॉलेजेस को और यूनिवर्सिटी को इस मामले में थोड़ा सा अलग अलग कर दिया गया।
हम्म
कॉलेजेस में जो एक्टिविटी होगी वो सोशल एक्टिविटी और सारी जो एक्टिविटीज है ये सारे एक्टिविटीज होगी।
जी जी।
कई तरह के आपको सब्जेक्ट मिलेंगे जो इनिशियल स्टेज पर मिलेंगे और उसको बच्चे ले सकते हैं।
हम्म
लेकिन यूनिवर्सिटी के लेवल पर इसमें रिसर्च को इतना परफेक्ट कर दिया गया कि वही बच्चा यूनिवर्सिटी में जा सकता है जो बच्चा प्री पीजी जो कॉलेजेस में कर ले, यानी कि जो इंटरेस्टेड है वही जाएगा।
हम्म जी। जी, मैं Dr. Manish Sharma, मैं आपसे जानना चाहूँगा, मल्टी डायमेंशनल इसको बनाया गया है शिक्षा नीति में, तो एक पंक्ति में आप बताएं प्लीज़।
जी। आ, सर की बात को कंटिन्यू करते हुए एक कंपोनेंट जो जो रिसर्च का जैसे आपने बात की और उसकी मैं आपकी बात पे भी आ रहा हूँ कि उसमें आ, जो बच्चे जो रिसर्च जो एमफिल ख़त्म की है उसमें एक कंपोनेंट जो ऐड किया गया रिसर्च का कि बच्चों को आप कैसे तैयार कर सकते हैं, क्योंकि एकदम से पीएचडी में आना एकदम से बहुत मुश्किल हो जाता है कि रिसर्च नहीं हो पाती है।
जी।
तो इन्होंने इसमें एक चीज़ ऐड की है कि आपको रिसर्च का भी कंपोनेंट दिया गया है। आपको जो फील्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती थी उसको डिसर्टेशन के रूप में कन्वर्ट किया गया ताकि लोग पहले से ही रिसर्च का जो कंपोनेंट है वो जान सके। और तीसरी जो चीज़ जो उन्होंने ऐड की है वो ये है कि आप एक चीज़ पे नहीं फोकस करेंगे, आप इंटर्नशिप में भी जाएंगे, आप साथ के साथ जो आपका जो सिविल वर्क है या आपका जो दूसरी जो एन एस एस है या एन सी सी है, उन एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट करेंगे ताकि आपके जो क्रेडिट्स हैं वो बढ़ सकें।
जी। जी। जी।
और दूसरा सबसे बड़ा इसमें जो एक जो पॉइंट जो आया जो गांधीयन फिलोसफी में भी है वो है ह्यूमन सेंट्रिक।
जी। जी।
तो जो आप कह रहे हैं ना कि मल्टी डायमेंशनल वाला जो है कि अगर आप चाहे साइंसेज में है, चाहे आप कॉमर्स में है, चाहे आप आर्ट्स में है, चाहे किसी और फील्ड में है, आपको एक कंपोनेंट जो ह्यूमन सेंट्रिक है वो आपको जरूर करना होगा।
जी। हम्म। जी।
एक तो ये, और दूसरा ये है कि आप अपनी फील्ड में तो महारत हासिल करेंगे करेंगे, आप जो माइनर जो डिसिप्लिन है उनको भी आप एक्सेप्ट करना शुरू करेंगे ताकि आपकी जो ओवरऑल डेवलपमेंट है, क्योंकि सिर्फ आपने अपना एक, एक काम तो अपना सीख लिया, बट उस काम को सीखने के अलावा आपके आसपास जो जो दायरा है उसको कैसे बढ़ाएंगे, तो शायद एक ये भी बहुत अच्छी एक डायमेंशन जो इसमें उभर कर आएगी, तो बहुत अच्छा इसका प्रभाव नजर आ सकता है।
हम्म। हम्म। जी। जी बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल सही बताया आपने। आ, मैं दर्शकों को बता देना चाहता हूँ, हमारे टीवी स्क्रीन पर ग्राफिक्स बार बार चल रहे हैं, उन पर भी आप उन देख सकते हैं हमारी जानकारी नई शिक्षा नीति के बारे में।
और जब तक हम शिक्षकों को एक ऐसा वातावरण नहीं दे प्रदान करेंगे जिसके माध्यम से वे भारत के भविष्य का, समाज के भविष्य का निर्माण कर सकें, तब तक हम नई ऊंचाइयों को, नई बुलंदियों को नहीं छू सकते। भारत की सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के माध्यम से पंडित मदन मोहन मालवीय को समर्पित एक नई ट्रेनिंग स्कीम स्टार्ट की है। टीचर्स के लिए पूरे भारतवर्ष में उस प्रकार का एक मॉडल तैयार किया है जिसके लिए लगभग चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए का बजट एलोकेशन भारत की सरकार ने किया है। और उस बजट एलोकेशन का मुख्य उद्देश्य यही है कि जो हमारे समाज के शिक्षक हैं वह अपनी भूमिका को सुचारू रूप से प्रदान कर सकें, क्योंकि ऐसा कहा जाता है, प्रेम समान कोई तप नहीं, प्रेम समान कोई तप नहीं, कर्तव्य समान कोई पूजा नहीं, प्रेम समान कोई तप नहीं, कर्तव्य समान कोई पूजा नहीं, ज्ञान में दोनों समाये हैं, ज्ञान समान कोई दूजा नहीं।
जी। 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 हम्म। Dr. Bharat आपका और Dr. Manish Sharma, Dr. Bharat, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे इस कार्यक्रम में आए। तो दर्शकों, आप देख रहे थे Chandigarh Speaks कार्यक्रम में आज के हमारे खास मेहमान हमारे बीच में मौजूद थे और चर्चा का विषय था नई शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर आप देख रहे थे चर्चा खास हमारी। और इस चर्चा को दोबारा देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल DD Chandigarh पर भी जा सकते हैं, दोबारा हमारा ये कार्यक्रम देख सकते हैं और हमें कमेंट्स में वहां बता सकते हैं आपके सुझाव, आपकी राय क्या है। तो बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।